आईपेल 2021 फेस टू की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही फेसे स्याय ने एलान कर दिया है कि आईपेल के बचेवे मैच यू एई में 19 सितंबर से शुरू होंगे अब तो इसका पूरा शुडिल भी चैरी कर दिया गया है लेकिन आईपेल के फेस बन के बाद दूसरे फेस की मुश्किले अभी तक पूरी तरह से दूर नहीं हुई है अब ख़बर सामने आ रही है कि आईपेल फेस टू में दक्षिन अफरी की खिलाडी हो सकता है कि शुरुआती कुछ मुकाबलों में खेलते हुए नजर ना आए इसका कारण दक्षिन अफरी की टीम का शिरलंका दौरा है जो सितंबर में ही होना है दरसल दक्षिन अफरी की टीम को सितंबर में शिरलंका दौरे पर जाना है जहां उसे 3 वंडे और 3 2020 मैचों की सिरीज खेली है ये सिरीज 2 सितंबर से शुरू होकर 12 सितंबर को खतम हो जाएगी और आईपेल का पहला मैच 19 सितंबर से शुरू होना है रिपोर्ट्स के अनुसार करोना वाइरिस के कारण शिरलंका रैड लिस्ट में है ऐसे में UAE सरकार महां से आने वाले खिलाडियों को सीधा बायो बवल में परवेश देगा या नहीं ये बड़ा सवाल है हाला कि इसकी संभावना कम है कि शिललंका से खिलाडी आएं और सीधे बायो बवल में परवेश कर जाएं इन्हें इससे पहले कम से कम आट दिन के लिए कारिंटाइन रैना होगा इसके बाद ये खिलाडी अपनी टीम के साथ जुर पाएंगे जाइर है कि ऐसी हालात में ये खिलाडी आईपेल के शुरुवाती कुछ मैचों को मिस जरूर करेंगे आईपेल में दक्षिन अफरीकी के अच्छे और बड़े खिलाडी खिलते हैं इसमें डेविड मिलर, लोंगी एंगिडी और कगी सुरावाडा शामिल है आईपेल के खिलाडी खिलने को लेकर कोई संधेन नहीं इसे भी पहले ही इसको लेकर मना कर चुका है ये की कोशिश आई कि किकी कि सी तरह से बात बन जाये ताकि आईपेल का पूरा रोमांच बढ़ा रहे देखना होगा कि आने वाले दिनों में इन सभी माम लोग लेकर क्या कुछ फैसला होता है दोस्तों आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में चलगदाएं जैहन